नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है। गुड इवनिंग दोस्तों, और CONCEPT-RNA के ऑनलाइन सेशन में मैं डॉक्टर HIMANSHU MATHUR दोस्तों आप सभी लोगों का दिल की गहराइयों से स्वागत करता हूं दोस्तों, अभिनंदन करता हूं। आशा करता हूं आप सभी लोग ठीक होंगे। सब लोग लाइव आ गए हैं और पहली बार जब मिलते हैं, बात करते हैं, चाहे वो शाम हो चाहे कुछ भी हो, डॉन हो, इवनिंग हो, कुछ भी हो, हमेशा एक बार गुड मॉर्निंग ही बोलते हैं अगर फर्स्ट टाइम मीटिंग करते हैं तो, ठीक है। और रिपीट मीटिंग हो रही है तो फिर समय के अनुसार हम लोग बोलेंगे, इसलिए मैंने आप लोगों को गुड मॉर्निंग लिख कर दिया, ठीक है दोस्तों। तो ये भी एक इंग्लिश की बात मैंने आपको बता दी। आज का जो सेशन रहेगा दोस्तों हमारा रहेगा अपर लिम्ब के पार्ट टू के अंदर, जिसमें हम अपर लिम्ब को कंप्लीट करने की कोशिश कर रहे हैं और नेक्स्ट सेशन में हम लोग लोअर लिम्ब पर आ जाएंगे, ठीक है। जैसा कि लास्ट क्लास में मैंने बताया था आपको कि अपर एक्सट्रीमिटी बोले तो बोन्स की संख्या 64 लिखनी है और अपर लिम्ब बोले तो बोन की संख्या 60 लिखनी है, 60। उसी तरीके से लोअर एक्सट्रीमिटी अगर बोलता है तो गर्डल जोड़ना है तो 62 बोन्स लिखनी है, और अगर लोअर लिम्ब बोलता है तो 60, मतलब लिम्ब बोले तो 60, चाहे अपर हो चाहे लोअर हो, उसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो हम लोग बात करते हैं आगे हम आज कि अपर लिम्ब के अंदर सेकंड पार्ट में हम लोग आज क्या पढ़ने वाले हैं। मेन जो हम फोकस करेंगे वो कार्पल बोन्स के ऊपर फोकस करेंगे, उसमें से क्वेश्चन बहुत सारे रेज होते हैं, ठीक है। दूसरी चीज, कुछ नर्व इंजरीज आती है, जैसे गुयान टनल सिंड्रोम पे क्वेश्चन आता है, मीडियन नर्व की इंजरी पे क्वेश्चन आता है, कार्पल टनल सिंड्रोम के नाम से आप जानते हो उसको, हनीमून पेल्सी, स्क्वैश पेल्सी, इन पर क्वेश्चन आते हैं, मेलेट फिंगर पे क्वेश्चन आता है। तो इन क्वेश्चंस के ऊपर आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि कैसे क्वेश्चन है वो और क्या मतलब है उनका, ठीक है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का सेशन। और जैसा कि सामने भगवान हमारे आराध्य देव मौजूद हैं, इनको हम एक बार नमन करेंगे दोस्तों। तो बोलो बांके बिहारी लाल की जय हो, मोर मुकुट बंसी वाले की जय हो दोस्तों। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सभी लोग आ गए हैं, ठीक है, वेरी गुड। सभी लोग श्री बांके बिहारी लाल की जय। ओके दोस्तों, छोटा सा मैं हमेशा आप लोगों को कोट देता हूं क्लास में भी, हमेशा क्लास शुरू करने से पहले दो कायदे मैं हमेशा फॉलो करता हूं, एक तो भगवान को याद करना, दूसरा एक, एक कोट देना कुछ भी। तो ये कोट है, हालांकि कोट मैं मन से नहीं बनाता, सारे कॉपी पेस्ट होते हैं, बट ठीक है, एटलीस्ट है तो सही, ठीक है। तो सक्सेस की सबसे खास बात क्या है, तो सब सक्सेस की सबसे खास बात है कि वो मेहनत करने वालों पर फिदा हो जाती है। जो मेहनत करते हैं उन पे सक्सेस फिदा हो जाती है दोस्तों। इसी बात को अपने दिमाग में रखिए और मेहनत करते रहिए, कोशिश करते रहिए, क्योंकि, क्योंकि तैरकर नौका कभी पार नहीं होती और मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती, ठीक है दोस्तों। आ जाइए पहला question middle radio ulnar joint ये मैंने आपको बोला था कि घर से पढ़कर आना, बताना आपको इसका आंसर क्या है मिडल रेडियो अल्नर जॉइंट आज थोड़ा सेशन लंबा है, आराम से शांतिपूर्वक लीजिएगा, हमेशा से पाँच मिनट ज़्यादा लगेंगे बस, ठीक है, इससे ज़्यादा लंबा नहीं है। तो middle radio ulnar joint is the example of which type of joint it is a fibrous joint is a primary cartilaginous joint secondary cartilaginous joint plain synovial joint या फिर इनमें से कुछ और नहीं है, ये कौन होते हैं? इनके अलावा कोई नया ही ऑप्शन एक आप बता सकते हो, ठीक है, आपकी इच्छा है। तो बताइए मिडो मिडल रेडियो अल्नर जॉइंट किस तरीके का जॉइंट है, ठीक है, मैं आपके कमेंट देख रहा हूँ, देख, बताइए आप इसका आंसर क्या होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि रेडियो अल्नर जॉइंट टोटल तीन होते हैं, ठीक है? रेडियो अल्नर जॉइंट टोटल कितने होंगे? तीन। एक होगा सुपीरियर रेडियो अल्नर जॉइंट, एक होगा इंफीरियर रेडियो अल्नर जॉइंट और बीच में होगा मिडल रेडियो अल्नर जॉइंट। आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि सुपीरियर रेडियो अल्नर जॉइंट और inferior radio ulnar joint are the example of which joint, ये भी आपको लिखना है। और मिडल रेडियो अल्नर जॉइंट का तो क्वेश्चन है ही, बताइए कौन सा जॉइंट है। पहला क्वेश्चन तो ये रहा, ठीक है दोस्तों। अधिकतर लोग ये जवाब लगा रहे हैं, हाँ, मेरी क्लास लिए रखी है लगता है शायद आपने। Okay, largest carpal bone is, बताइए सबसे बड़ी कार्पल बोन कौन सी होती है? स्केफॉइड, लूनेट, कैपिटेट या ट्राइक्विट्रल? बताइए सबसे बड़ी कार्पल बोन कौन सी होती है? Largest carpal bone is, largest carpal bone is. Option लगा रहे हैं तेजकरण जी ए। तेजकरण जी किसका जवाब बता रहे हो? लार्जेस्ट कार्पल बोन का ही बता रहे हो क्या? Largest carpal bone is Pinku ji A, Pushpa Raj A. ये आप ए शायद फ़र्स्ट वाले का जवाब तो नहीं बता रहे हैं, फाइबरस जॉइंट का। लार्जेस्ट कार्पल बोन का जवाब ए नहीं है, दूसरा कोई जवाब है सेकंड, थर्ड या फोर्थ में से, बताइए कौन सा है largest carpal bone. Largest carpal bone. अच्छा बताइए कार्पल बोन की संख्या कितनी होती है? कार्पल बोन की संख्या कितनी होती है? कार्पल बोन की संख्या होती है आठ, ठीक है। She looks too pretty, try to catch her. अभी हम बात करेंगे कार्पल बोन्स के बारे में। सी लोग जवाब लगा रहे हैं, Suman ji C, Poonam ji C, good, Ravi ji C, Sunil C, Pushpa Raj झुकेगा नहीं C, Neetu Saini ji C, Pinku ji B, B lunate या एट। अच्छा पिंकू जी बोल रहे हैं एट है, मेरे को सॉरी बी दिखाई दिया, सॉरी आठ बोन्स की संख्या बता रहे, गुड। अंतिम यादव जी बोल रहे हैं आठ बोन्स होती कार्पल, बिल्कुल सही। शकुनी मामा बोल रहे हैं आठ बोन्स होती, बिल्कुल सही। महेंद्र सिंह जी क्वेश्चन टू का आंसर सी, क्वेश्चन टू का answer C, good good. Tejkaran Meghwal ji भी सी बोल रहे हैं, गुड, बहुत बढ़िया। जितने लोग भी सी बोल रहे हैं सी आंसर एकदम सही है। अभी हम लोग याद करेंगे इसको। स्मॉलेस्ट कार्पल बोन इज, सबसे छोटी कार्पल बोन कौन सी, ये भी लिख दीजिए। स्मॉलेस्ट कार्पल बोन इज, जो सबसे छोटी कार्पल बोन है। याद करने के ऊपर एक ट्रिक है, वो ट्रिक मैं आपको सिखा दूँगा। सारी कार्पल बोन पे जो क्वेश्चन आते हैं, सात आठ क्वेश्चन आते हैं कार्पल बोन पे, इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं आएँगे, वो सारे ही मैं आपको अभी याद करा दूँगा, ठीक है। स्मॉलेस्ट कार्पल बोन इज, ये बताना है आपको। क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर क्या है? पुष्पा राज बोल रहे हैं B, smallest carpal bone is B.
Nursing officer organisation Rajasthan unit Tonk five five अच्छा पीसी फॉर्म जवाब दे रहे हैं फाइव ठीक है। Naveen Sharma ji E Robin B Shubham Sharma D B D E तीन तरीके चार तरीके के ऑप्शन कैसे आ सकते हैं? एक ही आंसर है, वापस सोच के वापस जवाब दीजिए। थर्ड का आंसर फाइव रवि बोल रहे हैं फाइव सुनील बोल रहे हैं फाइव अनिल बोल रहे हैं डी हनीफ खान जी बोल रहे हैं थ्री अस्सलाम वालेकुम खान साहब। रॉबिन मीना जी बोल रहे हैं बी रेनू बी ओके जो भी आंसर है देखते हैं। लूनेट ज़्यादा लोग जवाब लगा रहे हैं, ऐसा क्यों मुझे नहीं पता। क्लास देखिएगा आराम से। Preiser's disease is associate with Preiser's disease कौन सी बोन से संबंधित है? निम्न में से कौन सी बोन से संबंधित है? क्या? प्रीजर्स डिज़ीज़ प्रीजर डिज़ीज़ क्या होता है? ए वेस्कुलर नेक्रोसिस होता है एक बोन का। कौन सी बोन का होता है आपको जवाब लगाना है? स्केफॉइड का, रेडियस का, अल्ना का या लूनेट का? आराम से जवाब लगाइए। क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर। हनीफ जी वालेकुम अस्सलाम। Thank you Rakesh C. Rakesh बता रहे हैं C Preiser disease associate with ulna. नहीं पता सर, कोई बात नहीं नहीं पता इट्स ओके नहीं पता तो। अंतिम यादव जी बोल रहे हैं नो आइडिया कोई बात नहीं नो आइडिया तो get an idea sir ji. Neetu Saini ji no idea sir get an idea Pinku B Shakuni मामा ए थोड़ा भी क्वेश्चन मैंने घुमा कर दिया नहीं और गए काम से, है ना? थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा दिया तो गए काम से। प्रीजर डिज़ीज़ कौन सी बोन से संबंधित है? ठीक है ओके कोई बात नहीं। फोर फोर जवाब लगा लूनेट सही जवाब तो आ ही नहीं रहा, एक भी ऑप्शन ही नहीं आया अभी तक। अब जो बचा हुआ वो सही जवाब होगा, है लगा दो उसी को। फोर्थ क्वेश्चन देखिएगा fifth question most common dislocate carpal bone carpal bone जो मोस्ट कॉमनली डिसलोकेट होती है, आराम से फटाफट डिसलोकेट हो जाती है, वो ऐसी कौन सी बोन है? स्केफॉइड लूनेट कैपिटेट या ट्राइक्वेट्रल देखिए आप स्केफॉइड लूनेट कैपिटेट या ट्राइक्वेट्रल जो मोस्ट कॉमनली डिसलोकेट होती है, बहुत जल्दी से डिसलोकेट हो जाती है। ऐसी कार्पल बोन जो मोस्ट कॉमनली डिसलोकेट होती है, ठीक है? स्केफॉइड लूनेट कैपिटेट या ट्राइक्वेट्रल जवाब लगाइए। जो पानी से नहाएगा वो केवल लिबास बदलेगा, लेकिन जो पसीने से नहाएगा वो इतिहास बदलेगा। दोस्तों तो गर्मी है, गर्मी में पसीने से नहाइए, क्लास का आनंद लीजिए, इश्क और प्यार का मजा लीजिए, जरा इंतजार का मजा लीजिए, उसी तरीके से क्लास का भी मजा लीजिए दोस्तों। एंजॉय करते हुए क्लास लेना। क्वेश्चन जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ऐसे क्वेश्चन है जो एग्जाम में पहले पूछे गए हैं कहीं ना कहीं, उन्हीं क्वेश्चन को आपके एक छवि के रूप में हम लेकर आते हैं, ये बताने के लिए कि कहां से पूछे जा रहे हैं एग्जाम में क्वेश्चन आपके लेवल पर, ठीक है। पढ़ाने को तो इससे भी ज्यादा है, बहुत कुछ है इसमें, बोन्स के अंदर, मसल्स के अंदर बहुत कुछ पढ़ाया जा सकता है, लेकिन जो अपने लेवल में आ रहा है नर्सिंग एजुकेशन के लेवल में, उसको हम पूरा कवर करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर देख लीजिएगा। Six question, which of the following bone does not take part in the formation of wrist joint. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, रिस्ट जॉइंट की बोन्स बनाई है मैंने यहाँ, देख लीजिए आप, scaphoid, lunate, trapezium, pisiform, trapezium, trapezoid, capitate, hamate, ठीक है। फर्स्ट कार्पो मेटाकार्पल जॉइंट होता है ट्रेपेजियम और फर्स्ट मेटाकार्पल के बीच के अंदर, ये रहा।
ठीक है, ये जो जॉइंट है आप पढ़ते हैं इस तरीके का जॉइंट है, कौन से जॉइंट का उदाहरण है ये भी बताना और इस क्वेश्चन का आंसर भी बताना। Which of the following bone does not take part in the formation of wrist joint? निम्न में से एक बोन ऐसी है जो रिस्ट जॉइंट बनाने में पार्ट नहीं करती, कौन सी है? क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर। आज का वेदर कूल कूल है गोविंद शुक्ला जी, तो क्या कहना चाह रहे हो आज, मतलब क्या करना चाहिए आज अगर वेदर कूल कूल है तो आज? ठीक है, बारिश एंड स्नोफॉल हुआ है, कूल वेदर। अंजलि जी, अंतिम यादव बोल रहे फिफ्थ, फिफ्थ मतलब ट्राइक्विट्रल बोन पार्ट प्ले नहीं कर रही। सिक्स क्वेश्चन का आंसर बताइए आप, सिक्स क्वेश्चन का आंसर। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, बड़ा कंसेप्चुअल, बहुत अच्छा और इतना इजी क्वेश्चन है कि इस क्वेश्चन का वेट करना चाहिए आपको कि ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आए और सीधा आंसर आएगा, क्योंकि इसकी स्पेलिंग में ही छिपा हुआ है कि कौन सी बोन नहीं है इसकी स्पेलिंग में। मैं अभी पढ़ाऊंगा आपको जब बताऊंगा इसको डिटेल में। कोई प्यार भरी शायरी हो जाए सर आज के मौसम में। <laughs> कि छन छन करती आई खन खन करती चली गई, हम सिंदूर लिए खड़े थे वो राखी बांध कर चली गई। ये लो प्यार भरी शायरी है, ठीक है। Which of the following bone does not take part in the formation of the wrist joint? Radius, ulna, lunate, scaphoid और triquetral. सिक्स क्वेश्चन का आंसर लगाने की कोशिश कीजिए, बी लगा रहे लोग, अल्ना। देखते हैं। Seven question, which of the following fracture is associated with the fracture of the lower end of the radius? Lower end of the radius पर फ्रैक्चर होता है, उसको कौन सा फ्रैक्चर बोलते हैं? देखो यहाँ चित्र भी है, दो फ्रैक्चर यहाँ पर बताए गए हैं, एक के अंदर डॉर्सी फ्लेक्शन हुआ है, एक के अंदर प्लांटर फ्लेक्शन हुआ है, ठीक है। एक फ्रैक्चर हुआ lower end of the radius का जिसमें डॉर्सी फ्लेक्शन हुआ है, और एक फ्रैक्चर हुआ lower end of the radius का जिसमें प्लांटर फ्लेक्शन हो रहा है, ठीक है। तो डॉर्सी फ्लेक्शन और प्लांटर फ्लेक्शन दो अलग-अलग तरीके के फ्लेक्शन होते हुए यहाँ दिखाए गए हैं। पूछा है बताओ lower end of the radius का अगर फ्रैक्चर होता है तो कौन सा फ्रैक्चर कहलाता है? Smith fracture, Colles fracture, Galeazzi's fracture या both one and two. One and two मतलब स्मिथ भी बोलेंगे, कोलीज भी बोलेंगे, तो एक ही फ्रैक्चर को दो नाम से कैसे बोल सकते हैं, ठीक है। तो पता नहीं, आप देख लीजिए which of the following fracture is associated with the fracture of the lower end of the radius, ठीक है। इसका जवाब लगाने की कोशिश कीजिए। क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर लगा रहे हैं लोग ए, मतलब स्मिथ फ्रैक्चर जवाब लगा रहे हो आप, हैं। अच्छा, कुछ लगा रहे हैं बी, बी मतलब कोलीज जवाब लगा रहे हो। अनीता लगा रही है four, both one and two, good Anita Chaudhary ji. Sumandas Bairagi ji one, one मतलब स्मिथ। राहुल बोल रहे हैं फोर, राज चौहान जी बोल रहे हैं वन, ठीक है, गुड। देखते हैं आगे, अभी स्टडी के अंदर करके एंड में वापस देख लेंगे। अच्छा, जब मैं, मैं क्वेश्चन आपको एंड में कराता हूं तो उसके उत्तर आप लोग लिख लीजिए, लिख लिया कीजिए उसी समय, ठीक है। Most frequently and severely affected in the rheumatoid arthritis, R A मतलब है रूमेटॉइड अर्थराइटिस। रूमेटॉइड अर्थराइटिस नाम के रोग में, जो कि एक ऑटो इम्यून डिजीज है, इसमें सबसे ज्यादा सीवियरली अफेक्ट निम्न में से कौन सा बोन होता है, ठीक है? रिस्ट की बोन्स, रेडियस की बोन, अल्ना की बोन या फेलिंजेस वाली बोन, आपको बताना है कौन सा। या रिस्ट लिखा है, रिस्ट तो ज्वाइंट है, कोई बोन का नाम नहीं लिखा है इन्होंने, तो ये आंसर नहीं होगा, ये पक्का आंसर नहीं होगा, क्योंकि बोन पूछा है ऊपर और नीचे बोन नहीं, रिस्ट लिख दिया, रिस्ट तो ज्वाइंट है, ठीक है, तो रिस्ट आप हटा सकते हैं ऑप्शन के अंदर, ये आंसर नहीं है, बाकी तीन में जवाब लगाइए, रेडियस, अल्ना या phalanges. Most severely affected in rheumatoid arthritis, RML Delhi का प्रश्न है ये, आंसर इज डी, लोग डी आंसर ज्यादा लगा रहे हैं, फेलिंजेस लगा रहे हैं। अच्छा क्यों फेलिंजेस क्यों, ये भी बताइएगा आप, ठीक है, तो वो हम रूमेटॉइड आर्थराइटिस पढ़ेंगे तब डिस्कस करेंगे कि क्यों फेलिंजेस ही इसका जवाब होता है, ठीक है। Next question, Guyon canal syndrome, मैंने बताया था आपको, गुयान कैनाल सिंड्रोम निम्न में से कौन सी नर्व की इंजरी से संबंधित है? गुयान कैनाल सिंड्रोम के अंदर आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि जो छोटी फिंगर है, लिटिल फिंगर, और ये जो रिंग फिंगर है, ये दोनों सुन हो जाती है, अफेक्टेड हो जाती है गुयान कैनाल सिंड्रोम के अंदर। और गुयान कैनाल सिंड्रोम निम्न में से कौन सी नर्व की इंजरी के अंतर्गत आता है? रेडियल नर्व की इंजरी, अल्नर नर्व की इंजरी, मीडियन नर्व की इंजरी या बक्कल नर्व की इंजरी? आराम से सोचिए और इसका जवाब लगाइए। राहुल बोल रहे हैं कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस शॉर्ट बोन में ही होता है। थोड़ा थोड़ा आंसर ठीक है, ऑटो इम्यूनिटी डेवलप होती है और स्मॉल जॉइंट में ही क्यों होती है, इसका जवाब और अच्छा गहन अच्छा जवाब ढूंढने की कोशिश करो। ये तो जवाब मतलब ऐसा हो गया कि ठीक है छोटे जॉइंट में होती, क्यों होती छोटे जॉइंट में, ये कोशिश करो ढूंढने की, नहीं तो मैं डिस्कस करूंगा आपसे, ठीक है। तो Guyon canal syndrome associate with median nerve, लोग जवाब लगा रहे हैं, थ्री आंसर लगा रहे हैं, कोई अल्नर नर्व बता रहे हैं, कोई बोल रहा है बी, बी मतलब अल्नर नर्व, ठीक है। कमलेश जी बोल रहे हैं नाइन का आंसर बी है, अल्नर नर्व है, बी है, मीडियन नर्व भी आ रहा है। नवनीत मैच जी बोल रहे हैं मीडियन नर्व, अशोक कुमार जी बोल रहे हैं अल्नर नर्व, सुमन कुमारी जी बोल रही हैं ulnar nerve, nursing student organisation बोल रहे हैं अल्नर नर्व। क्वेश्चन नाइन का उत्तर थ्री, थ्री मतलब मीडियन नर्व, ओके। जो भी आंसर है देखते हैं, अभी डिस्कस करेंगे पांच मिनट के बाद, पांच दस मिनट के बाद में, ठीक है। टेंथ, ये आपका फेवरेट क्वेश्चन आ गया, नहीं, honeymoon palsy is associated with which of the following nerve injury, ठीक है बताइए हनीमून पैल्सी कौन सी नर्व की इंजरी से संबंधित है? Radial nerve, ulnar nerve, median nerve या बक्कल नर्व, ठीक है। तो आंसर लोग लगा रहे हैं radial nerve A. Anjali Gaur ji नहीं आता, कोई बात नहीं, इट्स ओके, नहीं आता तो बताएंगे अभी। सुमन कुमारी जी लगा रही है ए, अनिल लगा रहे हैं ए, नवनीत फोर, अनिल पंजी ए। अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आता है तो उसमें बिल्कुल आपको सोचने की जरूरत नहीं कि इतने साल हमने क्या किया कि हमको क्वेश्चन ही नहीं आ रहा है, ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना है। उस क्वेश्चन को समझिए, उस क्वेश्चन के अंदर डिटेल में जाइए और आगे बढ़िए। ऐसा करोगे आप तो आपको पता लगेगा कि एक महीने के अंदर अंदर आपने सारी डिटेल पढ़ डाली है।
ऐसा जब आप करोगे कि रोज आप कम से कम 20 से 25 क्वेश्चन की डेप्थ में जाकर और ढूंढोगे उसका आंसर, जो भी हम बताते हैं आपको, उसको आप जाकर ढूंढो बुक में, तो आपको पता लगेगा कि पूरा सिलेबस आप पढ़ चुके महीने भर में। तो अच्छा, कई बच्चे मुझे पूछते हैं कि रोज कितने सब्जेक्ट्स को पढ़ना चाहिए, क्या एक ही सब्जेक्ट को लगातार पढ़ते रहना चाहिए कि नहीं? ऐसी गलती कभी मत करना अगर कंपटीशन का एग्जाम दे रहे हो तो आप आपके जितने भी सब्जेक्ट है, सपोज करो एग्जाम्पल के लिए 12 सब्जेक्ट अपने को पढ़ने हैं, तो रोज कम से कम 3 से 4 सब्जेक्ट आपके टच होने चाहिए। टच का मतलब पूरा पूरा की पूरा नहीं पढ़ना आपको, एक फिक्स टॉपिक पढ़ लो कि मैं ये तीन जो बुक्स है, ये तीन जो कॉपीज है मेरी, इसके 10-10 पेज मैं पढ़ूंगा, मेरे सिलेबस पूरा हो चुका है, मैं पढ़ चुका हूं एक बार, अब मैं एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहा हूं। तो कम से कम 3 से 4 सब्जेक्ट ऐसे होने चाहिए, 2 सुबह पढ़ो, 2 शाम को पढ़ो, दोपहर में बीच में आप थोड़ा रेस्ट कर सकते हो, खाना वाना खा सकते हो। सप्ताह में एक दिन ऐसा रखो जिसमें आप अपने नॉर्मल रूटीन के काम करो, घूमने जाओ, खेलो कूदो, जो करना है, जो आपकी विश है, जो इच्छा है, उसको आप उस, उस दिन पूरा करो। पूरे टाइम पढ़ते रहोगे तो भी डिप्रेशन में आ जाओगे, ठीक है। तो 2 सब्जेक्ट सुबह टच करने हैं, 2 सब्जेक्ट शाम को टच करने हैं, डेली आपको 4 सब्जेक्ट टच करने हैं, नेक्स्ट डे अगले 4 सब्जेक्ट टच करने हैं, नेक्स्ट डे अगले 4 सब्जेक्ट टच करने हैं। ऐसे करते करते आपको हर सब्जेक्ट के टच के अंदर रहना चाहिए, ठीक है। ओके, सैटरडे नाइट पेल्सी भी बोलते हैं इसको, इसको स्क्वैश पेल्सी भी बोलते हैं, इसको क्रच पेल्सी भी बोलते हैं, बहुत सारे नाम है, अपन इस पे बात करने वाले हैं आगे। लास्ट क्वेश्चन आज का, Lateral scapular winging is seen in. मैं आपको बता देता हूं, आपने क्वेश्चन पढ़ा होगा scapular winging, winging of scapula. आपकी जानकारी के लिए बता दूं, विंगिंग ऑफ स्कैपुला दो तरीके की होती है, एक मीडियल और एक lateral. Lateral winging of scapula का आंसर अलग होगा, जबकि मीडियल विंगिंग ऑफ स्कैपुला का आंसर अलग होगा। मैं दोनों डिस्कस करूंगा, इसका जवाब लगाने की कोशिश कीजिए। लॉन्ग थोरेसिक नर्व की इंजरी, एसेसरी नर्व का डिसफंक्शन, रेडियल नर्व की इंजरी या स्कैपुलर नर्व की इंजरी, निम्न में से कौन से नर्व की इंजरी से लेटरल स्कैपुलर विंगिंग डेवलप हो जाती है, हम बात करेंगे अभी थोड़ी देर में। ओके दोस्तों, तो ये तो रहे क्वेश्चन। अब आशा करता हूं आपको क्वेश्चन कुछ तो आपके भोगने में गए होंगे। जो ये 1300 सीसी का इंजन है, 1350 ग्राम का और 1300 सीसी का इंजन, इसका इस्तेमाल कीजिए। और आइए दोस्तों देखते हैं इस क्वेश्चन के आंसर क्या होंगे। हम पढ़ना चालू करते हैं, आपके कमेंट में पीछे से फिर से पढ़ूंगा। अच्छा, आपको कुछ पूछना हो, कोई दिक्कत हो, अगर मेरे से कोई पर्सनल पूछना हो आपको, तो आप इस, इसी के नीचे कमेंट के अंदर जब क्लास खत्म हो जाती है तो आप लिख दीजिए कीजिए, उसमें मैं सबको जवाब देता हूँ, ठीक है। जो लोग बोलते हैं क्लास बढ़िया थी उसको मैं लिखता हूँ थैंक यू, जो लोग बोलते हैं क्लास खराब लगी, अच्छी नहीं लगी, उसको भी मैं लिख देता हूँ थैंक यू। हालांकि ऐसा किसी ने बोला नहीं, मजाक कर रहा हूँ आपसे। पर फिर भी अगर आपको कुछ पर्सनल क्वेश्चन पूछना हो अगर किसी टॉपिक के बारे में जो मैं पढ़ा रहा हूँ उससे रिलेटेड, तो आप इस, इसके कमेंट बॉक्स के अंदर लिख सकते हैं, मैं जवाब दे दूंगा आपको, ठीक है दोस्तों। क्योंकि सारे हाथों हाथ जवाब देना पॉसिबल नहीं होता, पढ़ाने में टाइम चला जाता है, एक घंटे का टाइम इतना ही होता है कि मैं आपको पढ़ाऊं या सारे क्वेश्चन के जवाब दूं, तो आप क्वेश्चन ड्रॉप कर दीजिए कीजिए, मैं जवाब दे दिया करूंगा, ठीक है दोस्तों। आगे देखिए, अब थ्योरी चालू करते हैं हम। पहली चीज, हमने लास्ट टाइम में पढ़ा था ह्यूमरस तक, हमने स्कैपुला पढ़ा था, हमने क्लेविकल पढ़ा था और ह्यूमरस पढ़ा था, उससे जुड़े हुए कुछ क्वेश्चंस अपन ने पढ़े थे, ठीक है। लेटरल एपिकॉन्डाइलाइटिस से टेनिस एल्बो होता है, मीडियल एपिकॉन्डाइलाइटिस से गोल्फर्स एल्बो होता है, ठीक है। लेटरल एल ए टी, टी मतलब लेटरल जब भी लिखा हुआ है एपिकॉन्डाइलाइटिस तो L A T E R A L, तो टी आ रहा है ना, तो टी मतलब टेनिस एल्बो, मीडियल एपिकॉन्डाइलाइटिस में गोल्फर्स एल्बो, ऐसे आप याद कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब आ जाइए, देखिए रेडियस पे हम बात करते हैं कि रेडियस पे क्या क्वेश्चन पूछ सकते हैं अपने से। रेडियस की संख्या सभी को पता है, दो संख्या है। अच्छा, रेडियस का जो शेप है, शेप पे क्वेश्चन आते हैं कई बार, तो रेडियस का शेप किसके जैसा होता है? प्रिज्म नुमा होता है। कैसा होता है? प्रिज्म नुमा, जैसे कि कोई प्रिज्म हो, ये देखिए इसको बोलते हैं प्रिज्म, ये जो ग्रीन कलर का नजर आ रहा है आपको, इसको बोलते हैं प्रिज्म। ये एक आपने फिजिक्स के अंदर पढ़ी होगी इस तरीके की एक यूनिट प्रिज्म, नहीं याद आ रहा तो कोई बात नहीं, इसको ऑप्टिक्स में पढ़ते हैं हम लोग, पर आप इतना देखिए कि प्रिज्म के जैसा शेप नजर आता है कि इसका रेडियस का, इसलिए रेडियस को बोलते हैं प्रिज्म शेप्ड बोन। कैसी बोन? Prism shape. अगर क्वेश्चन कभी ऐसा आ जाए कि निम्न में से कौन सी बोन प्रिज्म के आकार की होती है, तो आपको जवाब क्या लगाना होता है? रेडियस होती है, ठीक है दोस्तों। अच्छा, लोअर एंड ऑफ रेडियस का फ्रैक्चर होता है तो उसको कोलीज और स्मिथ दोनों बोलेंगे। कैसे? मैं बता देता हूं कैसे। कुछ भी नहीं है, अगर डॉर्सिफ्लेक्शन हो जाए, मतलब इंसान जब गिरे और उसका रेडियस फ्रैक्चर होने के बाद में ये जॉइंट ऐसे हो जाए, मतलब डॉर्सिफ्लेक्शन, तो इसको हम बोलेंगे कोलीज फ्रैक्चर है। बहुत सावधानी से देखिए, आराम से देखिए। मान लो रेडियस के लोअर एंड का फ्रैक्चर हुआ और रेडियस के लोअर एंड के फ्रैक्चर होने के बाद आपका रिस्ट ऐसे हो गया, मान लो, क्योंकि हड्डी टूटी है तो रिस्ट ऐसे भी हो सकता है और ऐसे भी हो सकता है, ठीक है। जब ये ऊपर जाता है तो इसको बोलते हैं डोर्सीफ्लेक्शन, और जब ये नीचे आता है तो इसको बोलते हैं प्लांटर फ्लेक्शन। आराम से देखिए, डोर्सीफ्लेक्शन मतलब ऊपर चला गया, इसको बोलेंगे कोलीज फ्रैक्चर। और अगर आपका रिस्ट नीचे की तरफ ड्रॉप हो गया, ऐसे हो गया, मान लो हड्डी टूटी और आपका जॉइंट ऐसे हो गया, ठीक है, तो अगर ऐसे हो गया इसका मतलब इसको हम बोलेंगे स्मिथ फ्रैक्चर। याद करने का तरीका मैं बता देता हूं, जो कोहली है ना, कोहली, विराट कोहली, वो जब गाड़ी चलाएगा तो स्पीड तेज करेगा, जैसे ही स्पीड तेज करेगा तो जॉइंट ऐसा हो गया। वापस देखिए, विराट कोहली जब गाड़ी चलाएगा तो अपने हाथ की स्पीड को ये रेस देगा, रेस देगा तो रिस्ट खुल गया, ऊपर की तरफ हो गया। तो अगर डोर्सीफ्लेक्शन हो जाए और लोअर एंड ऑफ रेडियस का फ्रैक्चर हो जाए तो इसका मतलब इस फ्रैक्चर को हम बोलेंगे कोलीज फ्रैक्चर, ठीक है। अच्छा, स्मिता ईरानी जी, आपको पता है यूनियन मिनिस्टर है स्मिता ईरानी जी। स्मिता ईरानी जी गाड़ी चलाएंगी तो स्पीड को तेज नहीं करेंगी, स्पीड को क्या करेगी? स्लो। गर्ल है ना तो आराम से स्लोली चलाती है, तेज नहीं चलाती, तो ये स्पीड स्लो। जैसे ही स्मिता ईरानी ने स्पीड स्लो करी और लोअर एंड ऑफ रेडियस का फ्रैक्चर हुआ, स्पीड स्लो मतलब प्लांटर फ्लेक्शन हुआ, अगर इस तरीके की स्थिति डेवलप होती तो इसी के लिए शब्द काम में आएगा स्मिथ फ्रैक्चर। इस तरीके से आपको याद रखना है, ठीक है। अच्छा, lower end of the radius अधिकतर किन लोगों का फ्रैक्चर होता है? वैसे तो किसी का भी हो सकता है, डिपेंड करता है इंजरी पे। अगर आप आउट स्ट्रेच हैंड से गिर जाओगे और रिस्ट जॉइंट पे प्रेशर पड़ेगा तो आपके lower end of the radius का फ्रैक्चर हो सकता है, लेकिन अधिकतर 50 साल से ऊपर के जो लोग होते हैं उन लोगों में इस तरीके के फ्रैक्चर होने की संभावना होती है, क्योंकि lower end of the radius जो है इसमें कैल्सिफिकेशन बहुत कमजोर हो चुका होता है, ठीक है। तो 50 इयर्स के या इससे बड़े जो एडल्ट है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, दोनों के अंदर होने की संभावना क्या है इसके अंदर ज्यादा है इस तरीके के फ्रैक्चर होने पर, अगर वो आउट स्ट्रेच हैंड से गिरते हैं तो। अच्छा, पॉट फ्रैक्चर किससे जुड़ा हुआ है? Lower end of the fibula का अगर फ्रैक्चर होता है तो उसको हम बोलते हैं पॉट फ्रैक्चर, ठीक है। एक और चीज, गैलेजी फ्रैक्चर किसको बोलते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट है गैलेजी फ्रैक्चर। देखो lower end of the radius का फ्रैक्चर अगर होता है तो उसको हम बोलेंगे या तो कोलीज या फिर स्मिथ, ठीक है। दूसरी चीज, गैलेजी फ्रैक्चर कब बोलेंगे? जब रेडियस का फ्रैक्चर होगा distal one third. Distal one third का क्या मतलब हुआ? चित्र में देखिए, what is the meaning of distal one third? Distal one third मतलब नीचे का एक तिहाई भाग, बिल्कुल किनारे से अगर रेडियस टूट जाती है जब तो आप बोलो कोलीज फ्रैक्चर या फिर स्मिथ फ्रैक्चर। जैसा भी चित्र आया एग्जाम में, एग्जाम में अधिकतर क्या आता है, इस तरीके का चित्र बना होता है और रेडियस को टूटा हुआ दिखाया जाता है नीचे। तो स्पीड ऊपर कर दी तो विराट कोहली, स्पीड नीचे कर दी तो स्मिता ईरानी, स्मिथ फ्रैक्चर, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा अगर वो यहां से बोन नहीं तोड़े और यहां से कहीं पर तोड़े रेडियस बोन को, तो इसी का नाम हो जाएगा गैलेजी फ्रैक्चर। गैलेजी साइन अलग होता है जिसको हम एलिस साइन भी बोलते हैं। हिप के डिसलोकेट होने की वजह से या हिप के ट्रोकेंटर के टूटने की वजह से, हेड के टूटने की वजह से इस तरीके का साइन आएगा जो कि लोअर लिम्ब के अंदर हम पढ़ेंगे, उसको बोलेंगे गैलेजी साइन या एलिस साइन, जिसमें जब आप पेशेंट को लेटा दोगे तो उसका एक घुटना तो ऊपर और एक घुटना नीचे रहेगा, इसको हम बोलेंगे एलिस साइन या गैलेजी साइन। इसको हम लोअर लिम्ब के अंदर जब हम पढ़ेंगे तो उसमें पूरा डिस्कस करेंगे, ठीक है दोस्तों। यहां पर बस मिलते जुलते शब्द है इसलिए मैंने आपको बता दिया है। तो ये इंपॉर्टेंट है, जो भी थ्योरी आपको परोसी जा रही है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत मेहनत से बनाई गई है, ये पर्सनल मैंने खुद ने बनाए सारे नोट्स, आप शांति से इनका अध्ययन कीजिए। अच्छा, अगली चीज, रिस्ट जॉइंट में कौन सी बोन पार्ट प्ले करेगी और कौन सी नहीं करेगी। अब सुनिए मेरी बात ध्यान से आप, रिस्ट जॉइंट के अंदर जो जो बोन्स पार्ट प्ले करती है उनकी टोटल संख्या है चार, ठीक है। कौन सी बोन है ये आगे चित्र में मैं आपको दिखाऊंगा। याद करने का तरीका है wrist, W R I S T, wrist ही याद करने का तरीका है। कैसे है अभी बता रहा हूं, अभी आप इतना ही ध्यान रखिए कि रेडियस रिस्ट के अंदर पार्ट प्ले करती है, जबकि अल्ना रिस्ट जॉइंट के अंदर पार्ट प्ले नहीं करती। क्यों नहीं करती? क्योंकि अल्ना और रिस्ट जॉइंट के बीच में एक फाइब्रस मटेरियल है व्हाइट कलर का, जो इसको जॉइंट के अंदर पार्ट प्ले करने से रोकता है। तो ulna does not take part in the formation of wrist joint, whereas radius takes part in the formation of wrist joint. याद कैसे करना है, कौन कौन सी बोन पार्ट प्ले करेगी, रिस्ट की स्पेलिंग से याद करना है, कैसे ये मैं बता दूंगा, ठीक है। अच्छा, रेडियस और अल्ना अगर दोनों को कंपेयर किया जाए तो दोनों में से लंबाई किसकी ज्यादा है? अल्ना की लंबाई ज्यादा है रेडियस के कंपैरेटिवली। मीडियल कौन सी रहेगी, लेटरल कौन सी रहेगी? तो आप एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर में खड़े रहिए, लेटरली जो बाहर की तरफ निकली हुई बोन है वो कौन सी होगी? जैसे मान लीजिए मैं एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर में खड़ा हूं तो बाहर की तरफ निकलती हुई जो बोन है वो रेडियस है, अंदर वाली कौन सी है? अल्ना है। कैसे याद रखना है?
आप रेडियो को घर के बाहर ले जा सकते हो तो बाहर वाली कौन सी हुई? रेडियस। क्या आप टीवी को उठा के घर के बाहर ले जा सकते हो? नहीं। तो नीचे अगर आपको याद करना है लोअर लिम्ब में टीबिया और फिबुला, तो मीडियली टीबिया रहेगी, क्योंकि टीवी को हम घर के अंदर से बाहर नहीं ले जा सकते, जबकि रेडियो को हम घर के अंदर से बाहर ले जा सकते हैं। तो लेटरली कौन सी रहेगी? रेडियस बाहर की ले जा सकते हैं, और मीडियली पाव में कौन सी रहेगी? टीबिया। तो रेडियस अल्ना और टीबिया फिबुला में अब आपको ये कंफ्यूज नहीं होना है कि मीडियल कौन सी है और लेटरल कौन सी है, ठीक है। अच्छा, फनी बोन कहते हैं अल्नर नर्व को, कोई बोन नहीं है, ये सिर्फ एक मिथ है, ऐसा ही बना दिया गया है। कई बार मैंने पढ़ा है इसको तो मैंने डाल दिया यहाँ पर। कोई फनी बोन नाम का स्ट्रक्चर नहीं होता। ये फनी बोन क्या होती है? अल्नर नर्व होती है जिसको फनी नर्व बोलते हैं, और उसी के नाम पर फनी बोन का नाम अल्नर नर्व ही रख दिया गया, ठीक है। अब ऐसा क्यों? क्योंकि आप देखिए कई बार ये आपका अल्ना है, बाहर की तरफ रेडियस है, मैंने बताया आपको। यहां से जब नर्व पास होती है तो अल्नर नर्व यहां पर बोन के ऊपर आती है, बाकी हमेशा नर्व अंदर की तरफ रहेगी डीप, लेकिन यहां पर सुपरफिशियल आएगी। यहां पर कभी इंजरी होगी तो आप देखना एकदम करंट सा लगता है, करंट आना एकदम से झटका लगता है हाथ में, कितनी फनी बात है। इसलिए अल्नर नर्व को ही फनी बोन बोल देते हैं। बाकी फनी बोन ऐसा कुछ नहीं है कि अल्ना को फनी बोन बोलेंगे, सब मिथ है, ये बेकार बात है। सिंपल बात है कि अल्नर नर्व जब यहाँ मीडियली निकलती पास होती है तो कभी-कभी सुपरफिशियल होने की वजह से यहाँ जब इंजरी प्रोड्यूस होती है तो एक सेंसेशन आता है, करंट जैसा सेंसेशन आता है, ये एकदम फनी लगता है, इसीलिए इसको फनी बोन बोल दिया गया है, ठीक है। बाकी फनी बोन नाम का कोई स्ट्रक्चर ऐसा नहीं होता, ठीक है। अच्छा, अगली चीज देखिए, अल्ना के अंदर अल्ना की संख्या भी कितनी है? दो है, और अल्ना और रेडियस दोनों में से लंबी कौन सी बोन होती है? अल्ना होती है। Ulna does not take part in the formation of the wrist joint, ठीक है। बात समझ में आ गई आपको? अब आगे देखते हैं नेक्स्ट। अच्छा, मैंने आपको बताया था कि हमारे पास में रेडियस और अल्ना में तीन प्रकार के जॉइंट होते हैं, superior radio ulnar joint, inferior radio ulnar joint are the example of pivot joint, are the example of pivot joint, whereas the middle radio ulnar joint is the example of fibrous joint. तो हमारे क्वेश्चन में जो पूछा है वो मिडल रेडियो अल्नर जॉइंट पूछा है, तो मिडल रेडियो अल्नर जॉइंट किसका एग्जांपल होगा? Middle radio ulnar joint fibrous joint का एग्जांपल होगा, जबकि सुपीरियर और इंफीरियर रेडियो अल्नर जॉइंट एक दूसरे के ऊपर पाइवट की तरह मूव करते हैं, तो are the example of the pivot joint, ठीक है दोस्तों। कार्पल और मेटाकार्पल बोन्स की संख्या मैं आपको बता देता हूं, बहुत आसान है। कार्पल बोन याद करना नहीं आता लोगों को, याद करने का तरीका है, स्नेह लता टिंडे पकाए तेरे टिंडे कच्चे हैं। पहली लाइन में पांच, पहली लाइन में चार कार्पल बोन है और सेकंड लाइन में चार कार्पल बोन है। याद कैसे करना है? स्नेह लता टिंडे पकाए तेरे टिंडे कच्चे हैं, स्केफॉइड लूनेट ट्रेपेजियम पिसिफॉर्म, ठीक है। अ, दूसरा सॉरी स्केफॉइड लूनेट ट्राइक्विट्रल और पिसिफॉर्म, ट्रेपेजियम ट्रेपेजोइड कैपिटेट और हेमेट। फिर से बोल रहा हूं, स्केफॉइड लूनेट ट्राइक्विट्रल पिसिफॉर्म, स्नेह लता टिंडे पकाए तेरे टिंडे कच्चे हैं, ट्रेपेजियम ट्रेपेजोइड कैपिटेट हेमेट। एक और तरीका है इसको याद करने का, अगर आपको याद करना चाहते हो तो, she looks too pretty try to catch her.
She looks too pretty, try to catch her, ठीक है। शी लुक्स टू प्रिटी मतलब scaphoid, lunate, triquetral, pisiform, try to catch her, trapezium, trapezoid, capitate, hamate. अब आप खुद बताइए इनमें से सबसे बड़ी बोन जो नजर आ रही है वो कौन सी है? कैपिटेट। याद करने का तरीका है, कैपिटल सबसे बड़ा होता है, कैपिटल मतलब मनी, तो capital is the money, capitate सबसे बड़ी बोन होगी। तो सबसे बड़ी कार्पल बोन कौन सी है? जवाब क्या होगा? कैपिटेट। अच्छा दूसरा सबसे छोटी कौन सी है? वो बोन जो पिस गई, वो जो पिसने के बाद तो पाउडर ही बचा, तो पिसीफॉर्म जो है वो सबसे छोटी बोन है, ये रही। ठीक है दोस्तों, तो याद करने का तरीका है, सबसे बड़ा क्या है मार्केट में? कैपिटल, तो capital, capitate is the biggest bone. सबसे छोटी बोन कौन सी है? तो जो पिस गई, वो पिसी हुई बोन सबसे छोटी होगी, तो नाम क्या है इसका? पिसीफॉर्म। सबसे मोर कॉमनली डिसलोकेट कौन सी होती है? देखो चंद्रमा रोज आता है रोज जाता है, चंद्रमा रोज आता है रोज जाता है, रोज आता है रोज जाता है। अब बताओ चंद्रमा के नाम पे कोई बोन दिख रही है क्या यहाँ? हाँ, लूना, लूना मीन्स चंद्रमा, क्योंकि चंद्रमा के आकार की नजर आती है, इसको बोलते हैं लूनेट। तो lunate bone is the most commonly dislocate carpal bone. Carpal bone में सबसे ज्यादा डिसलोकेट होगी वो बोन कौन सी होगी? लूनेट। ये याद रखने का तरीका है। इसके अलावा एक और है, जब आप गिरो, अगर रिस्ट के बल गिरे अगर, तो मोस्ट कॉमनली फ्रैक्चर होने का खतरा कौन सा होगा? देखो वो जो अंगूठे के नीचे है, ये वाली बोन ही तो नीचे टकराएगी पहले, ये वाली बोन कौन सी है जो अंगूठे के नीचे की तरफ बोन है, कौन सी है? स्केफॉइड। तो most commonly fracture wrist bone कौन सी होती है? जवाब क्या होगा उसका? स्केफॉइड। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गई बात। अच्छा, मैंने आपको बोला था प्रीजर्स डिजीज इज एसोसिएट विद, बहुत ध्यान से सुनना, एक चीज यहां मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि प्रीजर्स डिजीज किससे एसोसिएट है, बहुत ध्यान से देखिएगा। देखिए दोस्तों, ये स्केफॉइड है और जब स्केफॉइड को ब्लड मिलता है तो इस तरीके से मिलता है, ये ऊपर की तरफ सप्लाई गई, एक सप्लाई ऊपर से नीचे की तरफ आती है ऐसे, इसको बोलते हैं रिट्रोग्रेड सप्लाई, रिट्रो रिट्रोग्रेड। स्केफॉइड की सप्लाई कैसी होती है दोस्तों? रिट्रोग्रेड। रिट्रोग्रेड मतलब ऊपर की तरफ ब्लड जा रहा है और यहां से ब्रांच निकल के उल्टी आ रही है, सीधी ब्रांच नहीं जा रही, आप समझ रहे हो ना, मतलब ऐसे नहीं जा रही ब्रांच, कैसे जा रही है? ये मेन आर्टरी गई, इसकी ब्रांच निकल के पीछे आई है, ठीक है, ऐसा होता है। तो कभी-कभी क्या होता है, इस स्केफॉइड की रिट्रोग्रेड सप्लाई होने की वजह से ये जो नीचे वाला पार्ट है इसको एवेस्कुलर नेक्रोसिस होने का खतरा होता है। कब? जब ये टूट जाए तो, मान लो ये टूट गई तो रिट्रोग्रेड सप्लाई डिस्टर्ब हो जाती है, क्योंकि ये एक, एक सीधे रास्ते में सप्लाई नहीं होने की वजह से, उल्टे रास्ते में सप्लाई होने की वजह से इसका एक पार्ट ज्यादातर एवेस्कुलर नेक्रोसिस होने का खतरा रहता है। इसी को बोलते हैं प्रीजर्स डिजीज। प्रीजर नाम के जर्मन वैज्ञानिक ने इसकी खोज करी, उसी के नाम पे इसका नाम रख दिया गया प्रीजर्स डिजीज। ठीक है दोस्तों, तो प्रीजर डिजीज एसोसिएट विद, आज के बाद अगर पूछे तो आपको जवाब क्या लगाना है दोस्तों? स्केफॉइड। तो ये इसके, इसमें पूछे जाने वाले कुछ छोटे मोटे क्वेश्चन हैं जो आप लोग देख लीजिए। बाकी सारी बोन्स मैंने आपको बता दी। थंब जॉइंट का निर्माण कौन सी करेगी? ये रही, ये फर्स्ट मेटाकार्पल है, ये फर्स्ट मेटाकार्पल है, This is the first metacarpal, this is the second, this is the third, this is the fourth and this is the fifth. तो फर्स्ट मेटाकार्पल और ट्रेपेजियम के बीच में जो जॉइंट बनता है इसी को बोलते हैं थंब जॉइंट। कौन सा जॉइंट? Thumb joint. आपको ये बताना है ये कौन सा जॉइंट है, ये कौन सा जॉइंट है जो इस तरीके का एग्जाम बना रहा है, ये कौन सा जॉइंट है, क्या इसको सैडल बोलते हैं क्या, बताइए, कमेंट कीजिए, ठीक है दोस्तों। तो ये जॉइंट है फर्स्ट मेटाकार्पल और ट्रेपेजियम। तो कभी आपसे पूछे कि थंब जॉइंट कौन सा जॉइंट है, तो आपको नहीं बोलना ये वाला जॉइंट है, ऐसे नहीं बोलना है, आपको बोलना है फर्स्ट मेटाकार्पल और ट्रेपेजियम के बीच में जो जॉइंट होता है उसको बोलते हैं थंब जॉइंट, ठीक है। अब आपको बताना कौन सा है ये सैडल जॉइंट का एग्जाम्पल है क्या, बताइए। मेटाकार्पल की संख्या कितनी है? मेटाकार्पल की संख्या पांच होती है। First metacarpal, second metacarpal, third metacarpal, fourth metacarpal और फिफ्थ मेटाकार्पल, पांच मेटाकार्पल है। फेलिंग्स की संख्या कितनी है? तो 28 फेलिंग्स तो है अपने पास में हाथों के अंदर और 28 फेलिंग्स है हमारे पास में पांव के अंदर। 28 कैसे? 14 यहां पर राइट हैंड में है, 14 लेफ्ट हैंड में है, 14 राइट फुट में है, 14 लेफ्ट फुट में है। तो क्वेश्चन एक बार मैंने देखा था एक एग्जाम का, मुझे नाम याद नहीं आ रहा, आप देखिएगा, क्वेश्चन आया था total number of phalanx in the body. तो टोटल नंबर मतलब अपर लिम्ब की भी फेलिंग्स पूछ रहा है और लोअर लिम्ब की भी पूछ रहा है। तो 28 अपर लिम्ब की, 28 लोअर लिम्ब की, अब तक कितना जवाब हुआ उसका? अब तक 56 जवाब हुआ उसका, ठीक है दोस्तों। तो 56 जवाब होता है अगर टोटल फेलिंग्स पूछता है तो। केवल अपर लिम्ब की पूछता है तो 14 राइट हैंड में, 14 लेफ्ट हैंड में, तो टोटल फेलिंग्स कितनी हो गई दोस्तों? 28 अपर लिम्ब में हो गई, 28 लोअर लिम्ब में हो गई। बताए अगर मैं क्वेश्चन ये पूछूं आपसे कि टोटल मेटाकार्पल, मेटाकार्पल बॉडी के अंदर तो केवल हाथों में ही होगी ना, पांच राइट हाथ में हो गई, पांच लेफ्ट हाथ में हो गई, तो टोटल मेटाकार्पल कितनी हो गई संख्या के अंदर? टोटल हो गई 10, ठीक है। अच्छा, बॉक्सर फ्रैक्चर किसे कहते हैं? ये भी एक क्वेश्चन मैंने कहीं देखा था, मैंने आपको नोट्स में अटका दिया है। फिफ्थ मेटाकार्पल का अगर फ्रैक्चर होता है तो उसको बोलते हैं बॉक्सर फ्रैक्चर, फिफ्थ मेटाकार्पल। अभी चित्र में बताया था, first metacarpal, second metacarpal, third metacarpal, fourth metacarpal, fifth metacarpal. अगर इसका फ्रैक्चर हो जाए, क्योंकि जो बॉक्सर होता है वो जो मुक्का मारते हैं तो मुक्का अधिकतर यहां से इंजर्ड होता है, वो यहां पे इंजरी होती है उसको अधिकतर, तो ये वाला मेटाकार्पल फ्रैक्चर हो जाता है। अगर फिफ्थ नंबर का मेटाकार्पल फ्रैक्चर हो, अधिकतर बॉक्सर लोगों में ऐसा होता है, इसलिए इसको बॉक्सर बोला, ठीक है। जैसे मैंने बोला लेटरल एपिकॉन्डाइलाइटिस अगर हो जाए ह्यूमरस के अंदर तो उसको हम बोलेंगे टेनिस एल्बो, मीडियल हो जाए तो बोलेंगे गोल्फर्स एल्बो, ऐसा बोला था। इसका मतलब ये तो नहीं केवल टेनिस खेलने वाले और गोल्फ खेलने वालों के अंदर ही होगा, आम जनता में भी हो सकता है। तो इस तरीके का फ्रैक्चर अगर फिफ्थ नंबर की मेटाकार्पल के अंदर होता है तो उसके लिए जो शब्द का इस्तेमाल होता है वो होता है बॉक्सर्स फ्रैक्चर, जैसे कि आपने कोलीज और स्मिथ फ्रैक्चर भी पढ़ रखा है, ठीक है दोस्तों। तो ये आपको थोड़ा सा ज्ञान की बात है, याद रखिए। जॉइंट्स आ गए अपर लिम्ब के, सारे जॉइंट मैंने अपर लिम्ब के इसके अंदर डाल दिए हैं, जितने भी जॉइंट है अपर लिम्ब के सारे इसके अंदर डाल दिए गए हैं। आराम से देखिए, शांति से, शांतिपूर्वक देखने की कोशिश कीजिए।
स्टर्नोक्लेविकुलर जॉइंट हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था, सैडल साइनोवियल जॉइंट है, glenohumeral ball and socket joint है, और एल्बो जॉइंट जो है वो हिंज जॉइंट है। ये जो एल्बो जॉइंट है किस तरीके का जॉइंट है ये? हिंज। रेडियो अल्नर, रेडियो अल्नर मैंने आपको बोला superior radio ulnar, inferior radio ulnar कैसे जॉइंट का एग्जांपल है? पाइवट। जबकि मिडल रेडियो अल्नर जॉइंट कौन से जॉइंट का एग्जांपल होता है? फाइब्रस जॉइंट का एग्जांपल होता है। इसी तरीके से रिस्ट, रिस्ट जॉइंट जो बन रहा है, अभी रिस्ट जॉइंट मैंने आपको यहां बताना भूल गया, यहां एक बार बता देता हूं। देखिए रिस्ट जॉइंट को याद कैसे करना है। रिस्ट जॉइंट में कौन कौन सी बोन्स पार्ट प्ले कर रही है? रिस्ट जॉइंट में कौन कौन सी बोन्स पार्ट प्ले कर रही है? कोई दिक्कत नहीं है, बस आपको यहां लिखना है W R I S T. W मतलब होता है रिस्ट जॉइंट, आर मतलब क्या होगा दोस्तों? रेडियस। आई, आई कुछ भी बोन नहीं है यहां पर, यहां पर आई जैसी बोन कौन सी दिख रही है? एल, तो इसको लिखो लूनेट। एस बताइए एस कौन सी है? स्केफोइड। और टी, टी कौन सी है देखना तो ट्राइक्विट्रल। ये बोन तो रिस्ट जॉइंट में पार्ट प्ले करेगी, बाकी बोन्स रिस्ट जॉइंट में पार्ट प्ले नहीं करेगी। तो बताइए कमेंट सेक्शन के अंदर कि ये ट्रिक आपको कैसी लगी, याद हुआ या नहीं हुआ इससे। रिस्ट जॉइंट में कौन सी बोन पार्ट प्ले करती है आपको ये बताना है। तो रिस्ट जॉइंट की स्पेलिंग लिख दीजिए W R I S T. W मतलब रिस्ट जॉइंट, आर का मतलब होता है रेडियस, आई कोई बोन नहीं है, आई को आप एल के जैसे याद रखो, मतलब लूनेट, स्केफॉइड और ट्राइक्विट्रल, ये चार बोन्स रिस्ट जॉइंट का निर्माण करती है, बाकी बोन्स रिस्ट जॉइंट का निर्माण नहीं करती। यहां देखिए ये अल्ना बोन है, अल्ना और रिस्ट जॉइंट के बीच में यहां पर एक फाइब्रस टिश्यू होता है जो इसको जॉइंट के अंदर पार्ट प्ले करने से रोकता है। दोस्तों एनाटॉमी की बुक के अंदर आप देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये है हमारे पास में रिस्ट जॉइंट को याद करने का तरीका। रिस्ट जॉइंट होता कौन सा जॉइंट है? तो पहली प्रायोरिटी जवाब लगाना है इलेप्सॉइड जॉइंट, क्योंकि इसका शेप इलेप्टिकल होता है इस जॉइंट का, इसलिए इसको इलेप्सॉइड जॉइंट बोलते हैं। अगर इलेप्सॉइड ऑप्शन में नहीं होता तो आपको जवाब लगाना है कॉन्डाइलर जॉइंट। कौन सा जवाब लगाना है? कॉन्डाइलर। इलेप्सॉइड जॉइंट ही कॉन्डाइलर जॉइंट होते हैं, लेकिन ज्यादा सटीक जवाब कौन सा है? इलेप्सॉइड जवाब है। पहली प्रायोरिटी रिस्ट जॉइंट को इलेप्सॉइड की ही देनी होती है। ठीक है दोस्तों, अच्छा जितने भी कार्पल बोन्स है इनके खुद के बीच में भी तो जॉइंट है। मैंने बोला आठ कार्पल बोन है, आठ कार्पल बोन है तो सभी आपस में क्या बना रही है? जॉइंट बना रही है। तो कैसा जॉइंट है वो? वो प्लेन साइनोवियल जॉइंट है, मतलब ग्लाइडिंग जॉइंट, हल्का हल्का उसमें हिलना डुलना होता है, ज्यादा ये हिल नहीं सकती। देखिए कार्पल बोन एक दूसरे के ऊपर थोड़ी सी स्किट हो सकती है, इसी को बोलते हैं प्लेन साइनोवियल जॉइंट या ग्लाइडिंग जॉइंट। इसके बाद जैसे ही आप कार्पल और मेटाकार्पल पे आ जाओगे तो ये नक्कल जॉइंट बन जाएगा। देखो ये नक्कल जॉइंट, ये नक्कल जॉइंट कैसा होता है? जैसा रिस्ट जॉइंट होता है। रिस्ट जॉइंट कैसा था? इलेप्सॉइड था, सेकंड प्रायोरिटी में कॉन्डाइलर था। उसी तरीके से ये जो कार्पो मेटाकार्पल जॉइंट है ये भी कैसे जॉइंट का एग्जाम्पल है? Carpo metacarpal joint, carpo metacarpal joint सॉरी दोस्तों, carpo metacarpal joint are the example of the plane joint. Sorry, I am very sorry. Carpo metacarpal joint are the example of, मैंने सही बोला, नक्कल तो ये रहा, नक्कल जॉइंट जो है वो तो हमेशा इलेप्सॉइड ही रहेगा, नाम मैंने थोड़ा मिस्टेक से बोल दिया, ध्यान से देखिए, फिर से बोल रहा हूं मैं आपको। कार्पो मेटाकार्पल यहां पर है, कार्पो मेटाकार्पल, कार्पल बोन और मेटाकार्पल बोन के बीच में जो जॉइंट है वो प्लेन जॉइंट है, ठीक है। और ये जो नक्कल जॉइंट है ये इलेप्सॉइड है, ये बिल्कुल सही बोला, इसका जवाब बिल्कुल सही, नक्कल जॉइंट, ये नक्कल है। नक्कल जॉइंट किस किस के बीच में है? फेलिंग्स और मेटाकार्पल के बीच में। वापस देखिए एक बार फिर से यहां से बता देता हूं मैं आपको। रिस्ट जॉइंट कैसा है? इलेप्सॉइड। नक्कल जॉइंट भी कैसा है? इलेप्सॉइड। बीच में जो भी है सब प्लेन है, कंफ्यूजन खत्म। देखो वापस सुन लीजिए, रिस्ट जॉइंट कैसा है? इलेप्सॉइड। नक्कल जॉइंट कैसा है? इलेप्सॉइड। बाकी इधर भी सब प्लेन है और इधर हिंज है, हिंज। ये वाले जॉइंट कौन से? हिंज। ये कौन से जॉइंट है? फेलिंग्स। इंटरफेलिंजियल जॉइंट कैसे जॉइंट होते हैं? इंटरफेलिंजियल जॉइंट हिंज जॉइंट का एग्जाम्पल होते हैं। ये चार तरीके के नर्व इंजरी पे क्वेश्चन अपन से पूछते हैं, चारों अपन देख लेते हैं। पहला, carpal tunnel syndrome is associate with the injury of which nerve? Answer है इसका median nerve. Cubital tunnel syndrome is the example of which nerve? Answer है इसका ulnar nerve. Guyon canal syndrome is the example of which injury, nerve injury? Answer इसका अल्नर नर्व। ये ये तीन है। एक और पूछते हैं आपसे, मीडियन नर्व की इंजरी होती है, कार्पल टनल सिंड्रोम हो गया, रेडियल नर्व की इंजरी रह गई, पीछे बता रहा हूं। अब इन तीन को याद कैसे करें, याद करने का तरीका मैं आपको बता देता हूं, अभी के अभी याद हो जाएगा, नो कंफ्यूजन। वापस देखिए शांति से, इन तीन स्पेलिंग को देख लीजिए। मैंने लिखा कार्पल टनल सिंड्रोम, मैंने लिखा क्यूबिटल टनल सिंड्रोम, मैंने लिखा गुयान कैनाल सिंड्रोम, ये तीन लिख दिए मैंने आपको। अब आप बताइए इसके अंदर यू जहां पर आ रहा है वो अल्नर नर्व की इंजरी होगी, जहां पर यू आ जाएगा वो अल्नर नर्व की इंजरी होगी। U for ulnar, U for spelling के अंदर यू, जिस स्पेलिंग के अंदर यू आ जाएगा वो अल्नर नर्व की होगी। फर्स्ट वर्ड के अंदर कह रहा हूं मैं, तीनों तीनों शब्द पकड़ लीजिए, कार्पल, क्यूबिटल और गुयान। अब तीनों शब्द पकड़ लीजिए, बताइए you first word किसमें आ रहा है? फर्स्ट वर्ड के अंदर यू आ रहा है क्या यहां पर? हाँ ये आ रहा है। यहां फर्स्ट वर्ड में यू आ रहा है, हाँ ये आ रहा है। इसका मतलब गुयान और क्यूबिटल ये दोनों की दोनों कौन सी नर्व की इंजरी होती है? अल्नर नर्व की इंजरी होती है। जबकि carpal tunnel syndrome is famous, बहुत टाइम से आप लोग पढ़ रहे हैं, आप लोगों के लिए नया नहीं है, बाकी दो नए हैं, वो कार्पल टनल नया नहीं है। Carpal tunnel syndrome is the example of median nerve injury. फिर से बता रहा हूं, जिसकी पहली स्पेलिंग के अंदर यू आ जाता है वो वो अल्नर नर्व की इंजरी है यहां पर, कार्पल टनल, क्यूबिटल टनल और गुयान के अंदर, ठीक है। अब रेडियल नर्व की इंजरी कौन सी कहलाती है, इस पे हम बात कर रहे हैं आगे। पहले एक छोटी सी चीज देख लीजिए, एनाटॉमिकल स्नफ बॉक्स किसको कहते हैं? एनाटॉमिकल स्नफ बॉक्स ये होता है, देखिए ये जो अंगूठा है, इस अंगूठे के नीचे अगर आप अंगूठे को एक्सटेंड कर देते हैं ऐसे, तो यहां पर एक खास स्ट्रक्चर बन जाता है। इसमें कौन रहता है? इसके अंदर रेडियल आर्टरी रहती है। क्वेश्चन पूछते हैं एनाटॉमिकल स्नफ बॉक्स का कंटेंट क्या है? जवाब होता है radial artery. Anatomical snuff box क्यों बोलते हैं? क्योंकि पहले जमाने के अंदर ड्रग्स लेने के लिए इस जगह का इस्तेमाल किया जाता था। यहां पर ड्रग्स डालकर नाकों से इसको स्मेल किया जाता था, स्नफिंग की जाती थी, स्नफ, इसलिए इसका नाम पड़ा एनाटॉमिकल स्नफ बॉक्स। ठीक है दोस्तों, आगे देखिएगा दोस्तों, रेडियल नर्व की इंजरीज मैं आपको बता देता हूं, अलग अलग नाम है रेडियल नर्व की इंजरी के। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, देखिए शांति से। रेडियल नर्व के अंदर आपका जो रिस्ट है वो ड्रॉप हो जाएगा ऐसे, ठीक है। रेडियल नर्व की इंजरी होगी तो रिस्ट क्या होगा, ड्रॉप हो जाएगा। रेडियल नर्व के अलग अलग नाम, अलग अलग नाम क्यों है वो अपन देखने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। इसको रिस्ट पाल्सी बोलते हैं क्योंकि आपका रिस्ट क्या हो जाता है, ड्रॉप, ठीक है। इसको हनीमून पाल्सी बोलते हैं, इसलिए उसका आंसर है ये चित्र। इस चित्र को देखिए, ये जो थर्ड नंबर पे चित्र दिखाई दे रहा है, इस तरीके से अगर कोई लंबे समय तक किसी के हाथ के ऊपर सोता हुआ रह जाए रात भर, तो सुबह जब वो उठेगा तो देखेगा उसका हाथ एकदम काम ही नहीं कर रहा और रिस्ट ऐसा हो गया, ठीक है। होने का खतरा है, ऐसा नहीं यहाँ सुलाना ही नहीं किसी को, सुला सकते हो आप, ठीक है, लेकिन कम टाइम के लिए। ऐसा कुछ भी नहीं है कि यहाँ कोई बच्चा सो रहा है आप बोलो हट जा हट जा इंजरी हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। थोड़ा ध्यान रखना है बस, सेफ्टी पर्पज है, ठीक है, क्योंकि यहाँ से रेडियल नर्व निकल रही है और रेडियल नर्व की अगर लंबे समय तक दबी हुई रह गई तो आपका रिस्ट क्या हो जाएगा, ड्रॉप हो जाएगा, इसलिए इसको हनीमून पेल्सी भी बोलते हैं, ठीक है। इसको सैटरडे नाइट पेल्सी क्यों बोलते हैं, ये देखिए उसका कारण ये है, आउट स्ट्रेच हैंड से सैटरडे नाइट को पार्टी वार्टी करके आप सो गए, हाथ ऐसे करके सो जाते हैं लोग कई बार, उससे ये जो नर्व है यहाँ पे इंजर्ड होने का खतरा होता है और रेडियल नर्व की इंजरी की वजह से रिस्ट क्या हो सकता है, ड्रॉप हो सकता है, इसलिए इसको सैटरडे नाइट पेल्सी भी बोलते हैं। इसी तरीके से जो लोग स्क्वैश खेलते हैं, इसको आप जूम करके देख लीजिएगा स्क्रीनशॉट लेके, स्क्वैश स्क्वैश खेलने वाले लोगों में जब वो स्क्वैश का शॉट लगाते हैं तो शॉट लगाने की वजह से रेडियल नर्व की इंजरी होने का खतरा होता है, इसलिए इसको बोलते हैं स्क्वैश पेल्सी। इसी के साथ में एक और कारण है होने का, क्रच पेल्सी। क्रच, ये देखिए यहां पर क्रच, अगर आप क्रच का इस्तेमाल करते हैं तो हम क्रच एंड गेट एक टॉपिक पढ़ेंगे आगे, जब हमारा ऑर्थो का सेक्शन कंप्लीट होने वाला होगा तब एक टॉपिक आपको पढ़ाऊंगा मैं, क्रच एंड गेट्स। तो क्रच एंड गेट्स में आपको ये बताएंगे हम कि कौन से क्रच का इस्तेमाल अपने को करना चाहिए। हर पेशेंट के लिए अलग अलग तरीके का क्रच, अलग अलग तरीके की वॉक वॉक होती है, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो क्रच में एक नॉर्मल बात है कि जब भी क्रच का साइज लो तो आपके एक्सिला जो है या उसका एक्सिला बार, क्रच का एक्सिला बार हमेशा दो से तीन उंगली नीचे होना चाहिए, मतलब करीब करीब तीन सेंटीमीटर का गैप होना चाहिए। अगर आपके क्रच का बार एक्सिला पे टच कर रहा है और आप उसके सहारे सहारे चल रहे हो तो यहाँ पे एक नर्व की इंजरी हो सकती है, उस नर्व का नाम क्या है, रेडियल नर्व, ठीक है। ब्रेकियल प्लेक्सस के अंदर से ही निकलती है रेडियल नर्व, तो रेडियल नर्व की इंजरी हो सकती है, इसलिए इसको क्रच पेल्सी भी बोलते हैं। तो अलग अलग नाम इसके क्यों हो गए मैंने आपको बता दिए, सारे नाम किससे जुड़े हुए हैं, रेडियल नर्व से। जिसमें भी पहले अक्षर में यू लिखा हुआ आ जाए वो अल्नर नर्व की इंजरी होगी, और कार्पल टनल सिंड्रोम आपको याद रहेगा मीडियन नर्व की इंजरी होती है दोस्तों। आखिरी चीज, आज का आखिरी ज्ञान है ये स्कैपुलर विंगिंग किसको कहते हैं, ये आप देख लीजिए। स्कैपुलर विंगिंग मतलब आपका जो स्कैपुला है उसका टोन खराब हो गया और स्कैपुला या तो लेटरली डेविएट हो गया या मीडियली डेविएट हो गया। आपको ध्यान रखना है अगर वो मीडियली डेविएट होगा तो कौन सी नर्व की इंजरी हो सकती है या कौन सी मसल का वीकनेस या पैरालिसिस हो सकता है, ठीक है। इसी तरीके से अगर वो लेटरल विंगिंग करता है, लेटरल मतलब बॉडी से बाहर की तरफ विंग निकल गया है स्कैपुला का, तो ऐसी कंडीशन में हम बोलते हैं लेटरल स्कैपुलर विंगिंग, और वो कौन सी नर्व की वजह से होती है और कौन सी मसल इन्वॉल्व हो जाती है उसमें, ये अपने को देखना है, इंपॉर्टेंट है, बहुत सावधानी से इसको देख लीजिए। लास्ट पॉइंट है आज का, ठीक है।
मीडियल स्कैपुलर विंगिंग कौन से केस में देखने को मिलती है? बहुत इजी है। आप एम एस धोनी को जानते हैं? एम एस धोनी बहुत लंबे लंबे छक्के लगाता है, आपको ऐसा याद रखना है। एम एस धोनी बहुत लंबे लंबे छक्के लगाएगा। एम मतलब medial scapular winging, M S, S मतलब आ गया सीरेटस एंटीरियर मसल की वीकनेस होती है। कौन सी मसल की? Serratus anterior muscle. M S Dhoni लंबे लंबे छक्के लगाएगा, लॉन्ग, लॉन्ग मतलब लॉन्ग थोरेसिक नर्व का डिसफंक्शन हो जाए, लॉन्ग थोरेसिक नर्व की इंजरी हो जाए तो मीडियल स्कैपुलर विंगिंग होती है। जबकि लेटरल कब होगी? बहुत आसान है, आपको लेटरल कैसे याद रखना है, देखिए लेटरल खुद ही अपनी स्पेलिंग के अंदर याद रह जाएगा आपको, L A T E R A L, lateral scapular winging, ठीक है। तो लेटरल, लेटरल में देखिए टी आ रहा है, लिखा हुआ आ रहा है, इसका मतलब ट्रेपेजियस मसल अगर वीक हो गई तो लेटरल विंगिंग हो जाएगी। और एसेसरी नर्व, देखो लेटरल के अंदर ए लिखा हुआ आ रहा है, देखो लेटरल के अंदर, तो ट्रेपेजियस मसल और या फिर एसेसरी नर्व की अगर इंजरी होती है, एसेसरी नर्व कौन से नंबर की क्रेनियल नंबर है, क्रेनियल नर्व है, ये आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। ऑप्शन दे रहा हूं दस, ग्यारह या बारह। क्रेनियल नर्व कौन सी है एसेसरी, दस, ग्यारह या बारह, लिख दीजिए कमेंट बॉक्स के अंदर। और अगर एसेसरी नर्व की इंजरी अगर होती है तो भी लेटरल इंजरी हो सकती है। तो दोनों याद रखने का तरीका मैंने आपको बता दिया। मीडियल कैसे याद रखोगे? याद रखो एम एस धोनी लंबे छक्के मारता है, एम एस मतलब मीडियल, एस मतलब सेरेटस एंटीरियर, लंबे मतलब लॉन्ग थोरेसिक नर्व, ठीक है। इसी तरीके से लेटरल को याद करना है, लेटरल विंगिंग कौन सी नर्व या मसल से होती है, तो याद रखने का तरीका है लेटरल की खुद की स्पेलिंग, मतलब एल ए टी मतलब ट्रेपेजियस मसल आ गया, ई आर ए मतलब आ गया एसेसरी नर्व। एसेसरी नर्व कौन से नर्व होती है, आपको इसका नंबर बताना है। एनाटॉमिकल स्नफ बॉक्स में आपको बता चुका हूं दोस्तों, ये रूमेटॉइड अर्थराइटिस का एक चित्र है जिसमें बताया मरीज को रूमेटॉइड अर्थराइटिस में बटन या डिफॉर्मिटी और स्वान नेक डिफॉर्मिटी हो जाती है। हम लोग रूमेटॉइड अर्थराइटिस में इसको डिस्कस करेंगे दोस्तों आगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कार्पल बोन पे मैंने बताया था सबसे बड़ा कौन है, कैपिटल सबसे बड़ा होता है, सबसे छोटा कौन सा होता है, पिसा हुआ मतलब पिसी, पिसीफॉर्म। मोस्ट कॉमन डिसलोकेट, चंद्रमा रोज आता है रोज जाता है, लूनेट मोस्ट कॉमनली फ्रैक्चर, ऐसे गिरोगे ऐसे गिरोगे तो ये वाला पार्ट आपका सबसे पहले प्रभावित होगा। यहाँ कौन सी बोन है, स्केफॉइड बोन है। मोस्ट कॉमनली फ्रैक्चर कौन सी होती है, स्केफॉइड बोन होती है। एवेस्कुलर नेक्रोसिस होने का खतरा किसका है, स्केफॉइड का ही है, और इसीलिए स्केफॉइड को बोलते हैं प्रीजर्स डिजीज अगर स्केफॉइड का एवेस्कुलर नेक्रोसिस होता है। सिज्मोइड बोन पे क्वेश्चन पूछते हैं, कार्पल में सब सिज्मोइड, सिज्मोइड मतलब होता है बीज नुमा, बीज, जैसे बीज फ्रूट के अंदर रहता है वैसे ही अगर बोन जो है वो किसी टेंडन के अंदर डेवलप होती है तो उसको बोलते हैं पिसीफॉर्म बोन। तो sesamoid bone is the pisiform bone, ठीक है। तो सिज्मोइड बोन कौन सी बोन है, पिसीफॉर्म बोन को ही सिज्मोइड बोन बोलते हैं। एक आखिरी क्वेश्चन आज का, मेलेट फिंगर किसको कहते हैं? देखिए चित्र देखिए, इसको बेसबॉल फिंगर भी बोलते हैं, जिपमर ने क्वेश्चन पूछ रखा है मेलेट फिंगर। देखिए ये जो एक्सटेंसर टेंडन है, जो आप मान लीजिए मेरा ये फिंगर है, ये मैंने फिंगर को कंस्ट्रिक्ट कर दिया, ठीक है, फ्लेक्स कर दिया, इसको वापस एक्सटेंड करने के लिए एक्सटेंसर टेंडन होते हैं। अगर ये एक्सटेंसर टेंडन टूट गए, बेसबॉल जो लोग खेलते हैं बेसबॉल, तो बेसबॉल का जो बैट है जब उसको जोर से मारते हिट करते हैं तो कभी-कभी बॉल यहां पर लग जाती है, क्योंकि बॉल बहुत हार्ड होती है, वो जैसे ही यहां पर टच होती है बॉल स्पीड में आकर, तो यहां पर टेंडन टूट जाता है, एक्सटेंसर टेंडन टूट जाता है। टेंडन क्या होता है? मसल और बोन को अटैच करने वाले जो स्ट्रक्चर होते हैं उसको बोलते हैं टेंडन, ठीक है। टेंडन के आगे एंथुसस होता है और एंथुसस के आगे बोन होती है दोस्तों, आ, आप देखिएगा इसको। तो एक्सटेंसर टेंडन अगर टूट जाए तो इसको बेसबॉल फिंगर भी बोलते हैं या फिर मेलेट फिंगर भी बोलते हैं। ऐसा प्रश्न पूछ रखा है किसने? जिपमर ने। तो आप इस क्वेश्चन का ध्यान दीजिएगा दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही। अब जो क्वेश्चंस थे उसको आप आंसर्स देख लीजिए। पहला क्वेश्चन बता रहा हूं दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन जो हमने आज देखा था, आशा करता हूं आपको क्लास समझ में आ रही होगी। थोड़ी सी टफ तो नहीं होती क्लास आप लोगों के लिए। Middle radioulnar joint is the example of fibrous joint, whereas the superior and inferior radioulnar joint are the example of pivot synovial joint. बहुत अच्छी बात है, आप एक ही पाइवट जॉइंट जानते थे आज तक, मैंने आपको और पाइवट जॉइंट बताया यहां पर। तो इसका आंसर होगा वन। फर्स्ट का आंसर क्या होगा? वन, फाइब्रस जॉइंट इसका आंसर होगा, ठीक है, लिख लीजिए, इसका आंसर होगा one. Second, largest carpal bone is, अब इसका जवाब आप आराम से लगा सकते हो, सबसे बड़ी कार्पल बोन कौन सी होती है? सबसे बड़ा कैपिटल होता है। तो देखो कैपिटल के कोई आंसर है क्या? कैपिटेट, इसका आंसर है थ्री। इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? थ्री आंसर होगा। सेकंड क्वेश्चन का आंसर होगा थ्री। स्मॉलेस्ट कार्पल बोन, सबसे छोटी कार्पल बोन कौन सी? जो पिस गई, पिसने के बाद छोटी हो गई, तो पांचवें नंबर की पिसीफॉर्म इज द स्मॉलेस्ट, तो इसका आंसर है दोस्तों फाइव। इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? फाइव होगा। फोर्थ क्वेश्चन देखिएगा, प्रीजर्स डिजीज, मैंने बताया आपको एवेस्कुलर नेक्रोसिस अगर हो जाए किसका? स्केफॉइड का, तो उसके लिए शब्द काम में आता है प्रीजर्स डिजीज। तो Preiser's disease associate with scaphoid, तो इसका आंसर होगा वन। क्या आंसर होगा दोस्तों? वन आंसर होगा इसका। नेक्स्ट, मोस्ट कॉमन डिसलोकेट, चंद्रमा रोज आता है, रोज जाता है, रोज आता है, रोज जाता है, चंद्रमा मतलब लूना, तो देखो लूना नाम से कोई बोन है क्या? लूनेट बोन, तो lunate bone is the most commonly dislocated bone in the carpal section. Okay, तो इसका आंसर है टू, टू आंसर है इसका lunate. Next, which of the following bone does not take part in the formation of the wrist joint? मैंने बताया रिस्ट को याद करने का तरीका है W R I S T, radius part play करेगी तो आर है क्या इसमें? आर उत्तर नहीं होगा। लूनेट, स्केफॉइड और ट्राइक्विट्रल पार्ट प्ले करेगी, W R I S T देख लीजिए आप, लेकिन अल्ना इसके अंदर पार्ट प्ले नहीं करती, कोई व्हाइट फाइब्रस मैटर उसको पार्ट प्ले करने से रोकता है, तो यहां इसका जवाब होगा ulna. Ulna does not take part in the formation of the wrist joint, तो इसका आंसर है two ulna. Next question, which of the following fracture associate with the fracture of the lower end of the radius? मैंने बोला lower end of the radius का फ्रैक्चर हो जाए और डोर्सी फ्लेक्शन हो जाए तो कोलीज, और प्लांटर फ्लेक्शन हो जाए तो स्मिथ, क्योंकि विराट कोहली गाड़ी तेज कराएगा और स्मिथ ईरानी गाड़ी धीरे चलाएगी, तो दोनों इसका आंसर है। इसका आंसर होगा बोथ वन एंड टू, क्योंकि ऊपर ये नहीं लिखा कि डोर्सी फ्लेक्शन हुआ है या प्लांटर फ्लेक्शन हुआ है, ठीक है, तो इसका आंसर दोनों ही होगा वन एंड Two. Most frequently and severely affected rheumatoid arthritis, जवाब होगा इसका फेलिंजेस। क्यों होगा ये आपको जवाब देना है दोस्तों, जवाब दीजिएगा कि ऐसा क्यों होता है, कमेंट कीजिएगा। Guyon's canal syndrome is associate with Guyon's, देखिए यू आ रहा है लिखा हुआ, यू आ रहा है मतलब कौन सी नर्व होगी यहां पर, अल्नर। गुयांस के अंदर भी यू आ रहा है, नर्व के अंदर भी जिसमें यू आ रहा है वही इसका जवाब होगा, तो अल्नर इज द आंसर. तो इसका आंसर होगा दोस्तों टू। इसका जवाब क्या होगा दोस्तों, टू जवाब होगा इसका। Tenth, honeymoon palsy is associate with, honeymoon palsy, squash palsy, crutch palsy, squash palsy, Saturday night palsy, ये सब किसके अलग अलग नाम है, ये सब रेडियल नर्व की इंजरी के नाम है। तो इसका जवाब होगा वन, रेडियल नर्व इसका जवाब होगा। एंड लास्ट क्वेश्चन का जवाब बता दीजिए, लेटरल स्कैपुलर विंगिंग। लेटरल मैंने बोला था, लेटरल में नाम में देख लीजिए, टी मतलब कौन सी मसल इन्वॉल्व होगी, ट्रेपेजियस मसल इन्वॉल्व होगी, और ए मतलब एसेसरी नर्व, एसेसरी नर्व ग्यारह नंबर की नर्व, ये रही एसेसरी नर्व का डिसफंक्शन, तो इसका आंसर है टू। तो लेटरल स्कैपुलर विंगिंग के अंदर आंसर होगा एसेसरी नर्व की इंजरी। जबकि एम एस धोनी मीडियल हो तो आपको बोलना है एम एस धोनी, एम एस मतलब लॉन्ग थोरेसिक नर्व की इंजरी अगर होगी तो उसका जवाब होगा मीडियल विंगिंग। यहाँ पे लेटरल विंगिंग पूछा है तो यहाँ जवाब होगा एसेसरी नर्व का डिसफंक्शन, मतलब सेकंड नंबर वाली नर्व का डिसफंक्शन यहाँ पर हो रहा है। क्रेनियल नर्व तो ग्यारह, ऑप्शन के अंदर टू आंसर है इसका। ओके दोस्तों, तो ये आज की क्लास का अंत हुआ। आशा करता हूं क्लास आपको समझ में आई होगी। नेक्स्ट बार फिर मिलेंगे दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद।